Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 5 के क्वेश्चंस को, और इसके पहले के जो worksheet है उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो फिर आप आई बटन पर क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आप वीडियो लिंक पे जा सकते हैं। तो ये देख रहे हैं ना, हमारे पास क्या है ना, प्लेस वैल्यू चार्ट है, और ये जो प्लेस वैल्यू चार्ट है इसको हम लोग लर्न करेंगे। इसमें जो हमारा दिया हुआ है टॉप पे, ये देखिए हमारा पीरियड्स कहलाता है। ओके, लैक्स, थाउजेंड, वंस, ये सब हमारे क्या है, पीरियड्स है। और जस्ट इसके नीचे हमको दिया हुआ है प्लेस, ये देखिए प्लेस है ना, क्या है, lakhs, ten thousand, thousands, hundred, tens, ones, ये सब हम लोग लर्न कर लेंगे। और आइए अब हम worksheet 5 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप ध्यान दीजिए, कहता है name the three periods into which a six digit number is grouped. Okay, ये जो सिक्स डिजिट का नंबर है उसको हम लोग रख सकते हैं, और उसको रखने के लिए जो पीरियड्स चाहिए, थ्री पीरियड्स चाहिए, वो थ्री पीरियड्स के हमको नेम बताने हैं। तो बिल्कुल सिंपल, यहाँ पे देखिए हमने अभी देख लिया, ये थ्री पीरियड्स क्या होंगे, वंस होंगे, थाउजेंड्स होंगे और लैक्स होंगे। ओके, ये थ्री पीरियड्स हैं जिसमें हम लोग सिक्स डिजिट को रख सकते हैं। ये देखिए हमारा हो जाएगा यहाँ पे पहला डिजिट, ओके, ये हमारा यहाँ पे दूसरा डिजिट, यहाँ पे हमारा तीसरा डिजिट, ये फोर्थ, ये फिफ्थ और ये सिक्स्थ। तो इस तरह से हम सारे डिजिट्स को यहाँ पे रख सकते हैं। तो आइए हम इसका हम नेम नोट कर लें। तो चलिए मैं यहाँ पे एक पेज ले लेता हूँ, ये मैंने पेज ले लिया है, और यहाँ पे हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसको हम, इसका हम आंसर यहाँ पे करने वाले हैं। तो ये देखिए हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन और इसका हम आंसर करेंगे। तो हम आंसर में क्या लिखेंगे ये देखिएगा, हम लोग लिखेंगे थ्री पीरियड्स आर। ये थ्री पीरियड्स कौन कौन से हैं, तो पहला हमारा हो जाएगा वंस और दूसरा हमारा हो जाएगा थाउजेंड्स, ओके थाउजेंड्स, और हमारा एक और क्या हो जाएगा, एंड, एंड हमारा हो जाएगा लैक्स। ओके, ये हमने नोट कर लिया। तो हम लोग यहाँ पे सेकंड नंबर क्वेश्चन नोट करते हैं, और सेकंड नंबर पे क्या कहता है, आ, हम लोगों से यहाँ पे कहा गया mention the places in ones and thousands period. Okay, ones और थाउजेंड पीरियड्स में जो प्लेसेस हैं उसको मेंशन करना है। तो एक जगह हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं पीरियड्स, क्या नोट कर लेते हैं, पीरियड्स, और दूसरे जगह हम लोग नोट कर लेंगे प्लेसेस। ओके, ये हमने क्या नोट कर लिया, प्लेसेस। चलिए नोट कर लिए। पीरियड्स में हमारा क्या होगा ना, वंस होगा। ओके, और वंस पीरियड में कौन-कौन से प्लेसेस होते हैं, तो पहला प्लेस जो होता है उसका नाम होता है वंस, दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है टेंस, और तीसरा क्या होता है, तीसरा होता है हंड्रेड्स। ओके, तो ये हमने यहाँ पे नोट कर लिया। अब दूसरा जो पीरियड है हमारा, वो हमारा यहाँ पे क्या कहा गया है, देखिए ये कहता है थाउजेंड पीरियड्स, तो हम थाउजेंड पीरियड्स को नोट कर लेते हैं यहाँ पे। ये देखिए हमने नोट कर लिया थाउजेंड पीरियड्स। और थाउजेंड पीरियड्स पे क्या क्या प्लेसेस होंगे, तो यहाँ पे दो ही प्लेस होगा, एक तो होगा थाउजेंड, एक होगा थाउजेंड और दूसरा होगा टेन थाउजेंड, दूसरा क्या होगा टेन थाउजेंड। ओके, तो ये हमने नोट कर लिया। अब चलिए हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्ड को सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हमारे पास ये क्वेश्चन नंबर थर्ड, और यहाँ पे देखिए क्या कहता है हम लोगों से, कहा गया है रीराइट द फॉलोइंग न्यूमरल्स। ये जो न्यूमरल्स दिए हुए हैं इसको फिर से लिखना है using commas between periods. Okay, periods के बीच में हमको क्या लगा देने हैं, कॉमाज लगा देने हैं। तो आइए हम सारे नंबर्स को नोट करते हैं और उसमें हम कॉमाज लगा देंगे। तो ये हमारा है थर्ड नंबर। ओके, और थर्ड नंबर में हमारा ये आंसर आता है। चलिए हम आंसर कर लें। और जो यहाँ पे पहला नंबर है हमारा ए नंबर, तो ए नंबर पे कौन सा नंबर है देखिए nine one four zero nine. Okay, तो हमको कॉमा लगाना है, तो हम कॉमा कैसे लगाएंगे ये ध्यान रखिएगा। हम लोग इधर राइट साइड से, इधर से हम लोग है ना थ्री डिजिट्स के बाद पहला कॉमा लगाएंगे, थ्री डिजिट्स के बाद पहला कॉमा, तो हमारा यहाँ पे एक कॉमा लगेगा। ओके, ये ध्यान रखिएगा कि राइट साइड से आपको थ्री डिजिट्स के बाद कॉमा लगा देना है। तो ये हमने एक कॉमा लगा दिया, क्लियर है। आइए दूसरा हम यहाँ पे ले लेते हैं बी नंबर पे। बी नंबर पे हमारे पास one one three six one one three six two five. Okay, तो हम कहाँ पे कॉमा पुट करेंगे, सबसे पहले तो हम लोग को थ्री डिजिट्स छोड़ना है, है ना, राइट साइड से, और उसके बाद कॉमा पुट करना है। तो यहाँ पे हमारा कॉमा हो जाएगा। ओके, इस जगह पे कॉमा हो जाएगा। उसके बाद फिर दो डिजिट के बाद कॉमा लगाइएगा, तो पहला तो कॉमा हमारा यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए सिक्स के बाद, और दूसरा जो होगा ये दो डिजिट के बाद होगा, तो यहाँ पे वन के बाद कॉमा हो जाएगा। ओके, चलिए अब सी नंबर पे नोट करते हैं। तो सी नंबर पे क्या हमारे पास एट टू फोर थ्री और ये डबल जीरो है। तो फिर से देखिए यहाँ पे थ्री डिजिट्स के बाद हमको कॉमा लगाना है पहला, और तो यहाँ लगेगा, और दूसरा कहाँ लगेगा, फिर टू डिजिट्स छोड़ना है, तो टू डिजिट्स छोड़ेंगे तो एट के बाद कॉमा लग जाएगा। तो आइए हम लगा लेते हैं पहला कॉमा यहाँ पर और दूसरा कॉमा यहाँ पर। ओके, तो बिल्कुल सिंपल था। अब डी नंबर को सॉल्व कीजिए। तो डी नंबर पे आपके पास क्या है देखिए, ये है आपका nine eight four six one. तो फिर से आप क्या करेंगे, ये थ्री डिजिट्स के बाद आपको पहला कॉमा लगाना है, तो पहला कॉमा यहाँ पे लग गया, और यहाँ पे टू डिजिट्स के बाद दूसरा कॉमा लगाना है, तो यहाँ पे दो ही डिजिट बच गया, आप देख लीजिए। ओके, यहाँ पे कोई भी और डिजिट तो है नहीं, इसलिए आपका एक ही कॉमा लगेगा, दो कॉमा यहाँ पे नहीं लगने वाला है। अब आ जाइए ई नंबर पे।
तो यहाँ पे हमारे पास नंबर क्या है, ये देखिए three one three one zero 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 eight. तो फिर से हम यहाँ पे क्या करेंगे, कॉमा लगाएंगे। तो अभी थ्री डिजिट्स को छोड़ने वाले हैं, तो एक कॉमा यहाँ लगेगा, फिर एक कॉमा यहाँ पे लग जाएगा। तो हमने यहाँ पे कॉमा पुट कर लिया और यहाँ पर भी कॉमा पुट कर लिया, बिल्कुल सिंपल। फिर आप एफ नंबर को आ जाइए, तो यहाँ पे देखिए फोर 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 कितने टाइम्स है यहाँ पे, सिक्स टाइम्स है, तो सिक्स टाइम्स आप नोट कर लीजिए, सिक्स टाइम नोट किए। अब देखिए यहाँ पे आपको फिर से थ्री डिजिट के बाद कॉमा लगाना है, फिर दो डिजिट के बाद कॉमा लगाना है। ओके, तो ये आपका हो गया कॉमा यहाँ पर इस तरह से। आप देख रहे हैं ये जो हम लोग कॉमा लगा रहे हैं ना, यहाँ पे क्या हो रहा है ना, ये पहला थ्री डिजिट क्या कहलाता है हमारा, ये हमारा कहलाता है वंस। क्या कहलाता है, वंस। और ये दूसरा जो डिजिट है ये हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा कहलाता है थाउजेंड, है ना। ये पीरियड्स है हमारे, थाउजेंड पीरियड्स। और इसके बाद जो अगला है, अगला जो एक डिजिट बच जाता है ये हमारा क्या कहलाएगा, ये हमारा कहलाता है लैक्स। ओके, तो ये हम लोग जान रहे हैं। तो हम पीरियड्स के बीच में कोमा लगा दिए, पहला पीरियड्स हो गया वंस, दूसरा पीरियड हो गया थाउजेंड। तो दो दो डिजिट्स बढ़ेंगे, पहला तो थ्री डिजिट्स बढ़ेंगे, उसके बाद दो दो डिजिट्स करके हम लोग बढ़ेंगे। अब चलिए हम लोग यहाँ पे जी नंबर पे लगाते हैं। तो जी नंबर पे आप देखिए क्या है, वन, और इसके बाद कितने जीरोज है यहाँ पे, फाइव जीरोज है। तो one two three four five. तो आप कोमा कहाँ लगाएंगे, पहला थ्री डिजिट के बाद ये हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा वंस कहलाता है। और फिर ये दूसरा अगला दो डिजिट के बाद ये क्या कहलाएगा हमारा, तो ये हमारा थाउजेंड कहलाता है, हम लोग जानते हैं। ओके, तो ये वंस पीरियड और ये थाउजेंड पीरियड, तो इसके बीच कोमा लगा दीजिए। तो हम यहाँ पे पहला कोमा लगाएंगे और दूसरा कोमा यहाँ पे लगाएंगे, तो ये बिल्कुल ईजी हो गया। चलिए एच नंबर पे आइए, यहाँ पे देखिए क्या है आपका, five zero five five zero five, okay. और इसके बाद फिर क्या है आपका, आपका है जीरो जीरो वन। तो फिर से आप थ्री डिजिट और ये आपका कोमा हो गया। ये देखिए हमने क्या किया यहाँ पर, तो ये थ्री डिजिट्स जो कि वंस कहलाता है, इसके बीच कोमा लगा दिया, और दूसरा ये हमारा थाउजेंड है, इसके बीच हमने कोमा लगा दिया, और लास्ट में हमारा क्या बच गया, लैख। तो लैख को हम ये मेरा बच गया। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा कंप्लीट हो जाता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर। तो हम ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास आ गया, और यहाँ पे क्या कहता है, write the period, place and place value of the encircled digit in each numerals. Okay, सभी में हमको जो ये डिजिट सर्कल किया हुआ है इसका क्या लिखना है, इसका पीरियड लिखना है, प्लेस लिखना है और प्लेस वैल्यू लिखना है। तो बड़े ही आसानी से हम लिख सकते हैं। तो पहले हमारे पास ए नंबर पे क्या है ये देख लीजिए। तो ए नंबर पे पास हमारे पास है, ये देखिए थ्री है, ओके, और ये है फिर फोर, फिर वन, और फिर है नाइन, सिक्स और एट।
और यहाँ पे जो हमारा है वो थ्री को क्या किया गया है, इन सर्कल किया गया है। और यहाँ पे कॉमा भी लगा हुआ है देखिए, ओके। तो हमको क्या करना पड़ेगा ना, हमको यहाँ पे थ्री का लिखना पड़ेगा period, place and place value. तो हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं पीरियड, क्या नोट करते हैं पहले पीरियड, ओके, और ये डैश कर देते हैं। फिर हम दूसरा क्या नोट करेंगे, दूसरा यहाँ पे नोट करेंगे आ, प्लेस, हम नोट करेंगे प्लेस, ओके, और यहाँ पे हम नोट करेंगे प्लेस वैल्यू। एक और आ, लास्ट में हम लोग क्या नोट कर लेते हैं, प्लेस वैल्यू। चलिए नोट कर लिए, आइए तो बताइएगा इसका पीरियड क्या होगा, ये कौन सा पीरियड पे, ये देखिए पहला होता है वंस, दूसरा दो होता है वो होता है हमारा थाउजेंड, और ये लास्ट में है तो ये क्या होगा हमारा लैख। तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं लैक्स, ये पीरियड्स हो गए लैक्स। अब प्लेस, प्लेस भी इसका लैख ही होगा, प्लेस भी इसका लैख ही होगा। और प्लेस वैल्यू क्या होगा, तो प्लेस वैल्यू लिखने के लिए हमारे पास ट्रिक क्या है, जो डिजिट है आप उसको नोट कीजिए, तो पहले डिजिट्स को नोट कीजिए और इसके बाद यहाँ पे कितने डिजिट्स हैं देखिए, तो आप डिजिट काउंट करेंगे तो कितना आएगा, one two three four five, total five digits हैं, है ना, one two three four five, five digits हैं तो हमको फाइव जीरो पुट करना है, one two three four five, तो ये हमारा क्या हो जाता है, ये हमारा हो जाता है थ्री लाख, ओके। तो इस तरह से हम लोग सारे नंबर्स के साथ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कौन सा डिजिट को सर्कल किया गया है, एट, तो एट कौन सा पीरियड पे होगा, ये हमारा वंस पीरियड पे होगा। तो हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, वंस। और प्लेस की बात करें तो प्लेस भी वंस ही होगा, ओके। और प्लेस वैल्यू क्या होगा, तो एट, और इसके बाद कोई तो डिजिट है नहीं, तो एट ही होगा प्लेस वैल्यू। और फिर सी नंबर पे देखिए, सी नंबर पे प्लेस किसका लिखना है हमको, फोर का। तो फोर ये कौन सा प्लेस पीरियड पे आएगा, पीरियड की बात करेंगे तो ये वंस पीरियड पे आएगा। और जब प्लेस की बात करेंगे तो ये क्या आएगा, हंड्रेड्स, है ना। तो हम यहाँ पे नोट करेंगे हंड्रेड्स, ठीक है। और प्लेस वैल्यू क्या होगा, तो प्लेस वैल्यू पहले डिजिट है फोर, फोर नोट कीजिए। और इसके बाद कितने डिजिट्स हैं यहाँ पे, यहाँ पे हमारे टू डिजिट्स हैं, तो टू जीरोस पुट करेंगे, तो ये हमारा क्या हो जाता है, ये हो जाता है हमारा फोर हंड्रेड। तो डी नंबर पे हमारा जीरो इन सर्कल किया हुआ है, तो जीरो कौन सा पीरियड पे है, तो आप देख रहे हैं ये आपका थाउजेंड पीरियड पे है, तो आप यहाँ पे क्या नोट करेंगे, थाउजेंड्स। और प्लेस की बात करें तो प्लेस भी इसका थाउजेंड ही है, ओके, थाउजेंड प्लेस है। लेकिन प्लेस वैल्यू की बात करेंगे तो क्या होगा, जीरो। चूँकि जीरो कहीं भी रहेगा उसका जब प्लेस वैल्यू की बात की जाती है तो क्या होता है, जीरो। ये आप लर्न कर लीजिए।
तो हमारे पास नेक्स्ट है ई नंबर, और ई नंबर पे देखिए ये फोर जो है इसको सर्कल किया हुआ है। तो फोर कौन सा पीरियड पे आएगा? फोर आपका आएगा वंस पीरियड पे, ओके। और अगर प्लेस की बात करें तो प्लेस क्या है इसका? प्लेस इसका है टेंस, है ना, सेकेंड नंबर पे है तो टेंस होगा। और प्लेस वैल्यू की बात करें तो पहले फोर लिखिए और इसके बाद यहाँ पे एक डिजिट है राइट साइड तो आप एक जीरो पुट कीजिए, तो ये आपका क्या हो गया ना, फोर्टी हो गया प्लेस वैल्यू। अभी हमको यहाँ पे लिखना है सिक्स का, ओके, सिक्स का हमको क्या लिखना है, पीरियड लिखना है, प्लेस लिखना है, प्लेस वैल्यू। तो ये कौन सा पीरियड पे आएगा, हम देख रहे हैं ये थाउजेंड पीरियड पे आएगा, ओके। तो हम यहाँ पे क्या नोट कर लेते हैं, थाउजेंड्स। और जब प्लेस की बात करेंगे तो प्लेस भी इसका थाउजेंड ही होगा, ओके, थाउजेंड ही होगा। और दूसरा प्लेस वैल्यू, तो प्लेस वैल्यू आप पहले सिक्स नोट कीजिए और यहाँ पे देखिए इसके बाद कितने डिजिट्स है, थ्री डिजिट्स है, तो थ्री जीरो इसको पुट कर लीजिए। ये क्या हो गया, सिक्स थाउजेंड इसका प्लेस वैल्यू हो गया। तो हम लोग यहाँ पे जी नंबर पे देख रहे हैं ना, आ, ये जो है थ्री इसको इंसर्कल किया गया है। तो थ्री का पीरियड क्या होगा, तो पीरियड तो इसका हो जाएगा वंस। और जब प्लेस की बात करेंगे तो प्लेस भी इसका वंस ही होने वाला है, क्योंकि फर्स्ट नंबर पे है। और पीरियड अब प्लेस वैल्यू क्या होगा, चूँकि फर्स्ट पोजीशन पे है तो प्लेस वैल्यू इसका वही हो जाएगा, यानी थ्री हो जाएगा, ओके। चलिए नेक्स्ट जो होगा जी और एच को हम देख लें, ये हमारा लास्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे पीरियड क्या होगा हमारा, तो कुछ किसका लिखना है, फोर का लिखना है। तो फोर कौन से पीरियड पे आएगा, तो ये आता है हमारा लैक्स पीरियड पे। और जब हम बात करते हैं इसका प्लेस, तो प्लेस भी इसका लैख ही होने वाला है। और प्लेस वैल्यू की बात करेंगे तो फोर लिखिए और यहाँ पे कितने डिजिट्स हैं, टोटल फाइव डिजिट्स, तो फाइव जीरो पुट कर लीजिए। तो क्या हो जाएगा ये आपका, ये हो जाएगा आपका फोर लाख, ओके। तो अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और ये हमारे पास है फिफ्थ नंबर। फिफ्थ नंबर पे हम लोग को क्या करना है, न्यूमरल्स लिखना है। तो हम यहाँ पे न्यूमरल्स कैसे लिखेंगे, तो देखिए हमारा जो पीरियड्स होता है वो क्या होता है, तो पीरियड्स में जो प्लेस होते हैं वो प्लेस को हम देख लें। तो प्लेस तो पहला हमारा होता है वंस, ओके, ये हमारा होता है वंस, ओ से हम वंस दिखा रहे हैं और टी से हम लोग क्या दिखाएंगे, टेंस दिखाएंगे, और एच से हम लोग हंड्रेड दिखाएंगे, ओके। इसके बाद हमारा एक कॉमा होगा, फिर हमारा क्या होगा, थाउजेंड, तो हमारा ये होता है थाउजेंड के लिए हम लोग टी एच लिखेंगे, और फिर आता है टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड के लिए हम लोग टी और टी एच लिखेंगे, फिर हम एक कॉमा देंगे और इसके बाद हम यहाँ पे लैख नोट करेंगे। ये हमारा होता है प्लेस, ठीक है। तो आइए हम यहाँ पे ये सब, अ, जो न्यूमरल्स नंबर नेम दिए हुए हैं उसको हम लोग नोट करेंगे।
तो पहला जो हमारे पास है ये क्या है, यहाँ पे हम लोगों को लिखना है सिक्सटी टू थाउजेंड। ये देखिए सिक्सटी टू थाउजेंड यानी कि थाउजेंड प्लेस पे हमारा, पीरियड पे क्या होगा ना, सिक्सटी टू होगा। तो आप सिक्सटी टू यहाँ पे नोट कीजिए, ये देखिए सिक्सटी टू, फिर आप कोमा लगा दीजिए। फिर आप क्या देख रहे हैं, सिक्सटी टू थाउजेंड के बाद थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड दिख रहा है तो हंड्रेड प्लेस पे आप थ्री पुट कर लीजिए और टेंस और वंस प्लेस पे क्या होगा ना, जीरो जीरो होगा। तो ये अपना न्यूमरल कंप्लीट हो गया। अब बी नंबर पे आइए, तो बी नंबर पे हमको क्या लिखना है, देखिए सिक्सटी थर्टी थाउजेंड वन है ना, थर्टी थाउजेंड वन। तो पहले थाउजेंड पे आप थर्टी नोट कीजिए, तो ये थाउजेंड है तो यहाँ पे हम लोग थ्री जीरो नोट करेंगे, थर्टी हो गया। और फिर हमको वन लिखना है, तो वन लिखना है तो हंड्रेड पे आप जीरो रखिए, टेंस पे आप जीरो रखिए और वंस प्लेस पे आप वन पुट कर दीजिए। ये आपका नंबरिंग हो गया। अभी सी नंबर देखिए क्या लिखना है, two lakh, lakh lakh period पे टू रखना है, वन थाउजेंड, वन थाउजेंड पे हमको वन रखना है और थ्री रखना है लास्ट में। तो हम पहले ये लाख पे टू रख लिए, फिर कॉमा लगा दिए। अब यहाँ पे देखिए हमारा क्या है ना, वन थाउजेंड है, वन थाउजेंड। तो हम थाउजेंड पे क्या लिखेंगे, जीरो और वन लिखेंगे, ओके, वन थाउजेंड। फिर कॉमा लगाए, फिर हमको क्या चाहिए, थ्री चाहिए, तो ये हंड्रेड पे जीरो, टेंस पे जीरो और वंस पे हम क्या लिखेंगे, थ्री। तो ये हमारा न्यूमरल बन जाता है। आइए हम नेक्स्ट देखेंगे, हमारे पास डी नंबर है और ये क्या है, six lakh, okay, twenty nine thousand और सिक्सटी। तो ये हम डी नंबर यहाँ पे ले लिए और हमको सिक्सटी लाख लिखना, सिक्स लाख लिखना है, तो सिक्स उसके बाद कॉमा देंगे, फिर थाउजेंड पे क्या लिखना है, थाउजेंड पे लिखना है ट्वेंटी नाइन। तो हम यहाँ पे टू नाइन लिए, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड हो गया और सिक्सटी लिखना है, तो हंड्रेड पे जीरो देंगे और टेंस पे सिक्स और वंस पे जीरो, ये हमारा क्या हो गया ना, सिक्सटी हो गया। तो आइए ई नंबर को नोट कीजिए, ई नंबर पे क्या होगा आप देखिए, ये क्या है, fifty thousand, fifty thousand fifty लिखना है, तो लाख पे तो है नहीं, तो लाख पे तो छोड़ दीजिए, फिफ्टी थाउजेंड, तो थाउजेंड पे फिफ्टी लिखिए और आपको क्या लिखना है, फिफ्टी, फिफ्टी लिखना है तो हंड्रेड पे जीरो रखिए और ये आप लिख दीजिए फाइव जीरो फिफ्टी हो गया। इस तरह से नंबर हो गया। आप देखिए एफ नंबर पे क्या करना है, यहाँ पे नाइन लाख लिखना है, क्या लिखना है, nine lakh nineteen thousand, nine lakh nineteen thousand. तो लाख पे आप नाइन रखिए, फिर कॉमा दीजिए, फिर नाइनटीन थाउजेंड आपको रखना है। तो आप क्या कीजिएगा, वन नाइन नाइनटीन हो गया थाउजेंड पीरियड पे और आपको फिर लिखना है नाइनटीन, तो हंड्रेड पे जीरो है तो हंड्रेड पे आप जीरो रखिए और वन नाइन दीजिए, ये आपका न्यूमरल बन जाता है। चलिए आगे हम लोग बढ़ेंगे, जी और एच को कर लेते हैं, उसके बाद कंप्लीट हो जाएगा।
तो ये देखिए हमारे पास जी नंबर पे क्या कहा गया है, फोर्टीन थाउजेंड, कितना थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड, और ये क्या है हमारा थर्टी वन है। तो हम यहाँ पे जी नंबर नोट किए, थाउजेंड पीरियड पे कितना लिखना है फोर्टीन, तो fourteen means one four fourteen हो गया, ओके। फिर हम कॉमा दे दिए और हंड्रेड पे तो कुछ है नहीं तो हंड्रेड पे जीरो, और ये क्या है हमारा थर्टी वन है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे थ्री वन, ये हो गया हमारा thirty one, fourteen thousand thirty one हमारा हो गया। अब देखिए एच नंबर पे, तो एच नंबर पे क्या है, ए एट लाख है, एट लाख है तो आप एट पुट करिए, कॉमा दे दीजिए, और वन थाउजेंड कितना है वन थाउजेंड, तो थाउजेंड पे आपको जीरो वन रखना पड़ेगा तो वन थाउजेंड हो जाएगा। और आपके पास क्या है थ्री हंड्रेड वन, तो थ्री हंड्रेड हंड्रेड पे आप थ्री रखिए, टेंस पे जीरो और वंस प्लेस पे वन रखिए, ये क्या हो गया eight lakh one thousand three hundred one, ये कंप्लीट हो गया। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं, ओके, और इसको सॉल्व करेंगे। और ये हमारे पास क्या है, तो यहाँ पे सिक्स नंबर क्वेश्चन है और कहता है write the number names, okay, numbers names लिखने हैं for the following numerals, okay. तो हम यहाँ पे नंबर नेम कैसे लिखेंगे, आ, ये देखिए हमारा क्या है ना वंस है, ये हमारा क्या है वंस है, ओके। और ये आगे हमारा क्या है, ये हमारा है थाउजेंड पीरियड, तो वंस पीरियड और थाउजेंड पीरियड, तो थाउजेंड पीरियड पे आपको क्या डिजिट दिख रहा है सेवेंटी फाइव, तो आपका नेम क्या हो जाएगा, आपका नेम हो जाएगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ये हमने नोट कर लिया। और देखिए आगे हमारा क्या है एट हंड्रेड थर्टी वन, तो हम यहाँ पे लिखेंगे eight hundred, eight hundred thirty one, okay. इस तरह से हम यहाँ पे कंप्लीट कर लिए नेमिंग इसका। तो अगला जो है ये हमारा फिर क्या हो गया, ये थ्री डिजिट हमारा वंस कहलाएगा, और ये हमारा क्या कहलाएगा थाउजेंड कहलाएगा, और ये हमारा लास्ट में लैख कहलाता है। तो हमारा नेम क्या हो जाएगा three lakh sixty five thousand one hundred eighty six. तो हम लोग नोट करेंगे three lakh sixty five thousand one hundred eighty six. तो हमारे पास अगला जो है ये सी नंबर, आ, इसका नेमिंग क्या होगा आप देखिए, तो ये हो जाएगा वन लाख और ये जीरो जीरो होना है, थाउजेंड पे जीरो जीरो है, इसको नहीं लिखना है, यानी थाउजेंड को नहीं लिखना है, तो हम क्या लिखेंगे थ्री हंड्रेड एंड वन। तो यहाँ पे नेम क्या हो जाएगा one lakh three hundred one, one lakh, one lakh three hundred one, ये नेम हो गया।
अगला जो है इसका नेमिंग क्या होगा ये दे बताइएगा। तो यहाँ पे देखिए 95 है ना थाउजेंड पीरियड पे, ओके, और इधर वंस पे जीरो जीरो है तो जीरो वाले को तो लिखना नहीं है, ओके, वंस पे जीरो जीरो इसको नहीं लिखना है। तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा जो नेम हो जाएगा वो हो जाएगा 95,000। नेम क्या हो जाएगा 95,000, ओके। चलिए अब यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या है, ये है थ्री लाख और ये जीरो एट है, जीरो एट को हम लोग एट पढ़ेंगे तो ये eight thousand seven hundred and fifty one हम लोग लिखेंगे, ओके। हम लोग लिखेंगे three lakh eight thousand seven hundred fifty one. अब देखिए आप अगला बताइए ये क्या है, सेवन लाख है और ये जीरो सेवन है तो जीरो सेवन को क्या लिखेंगे हम लोग, केवल सेवन लिखेंगे तो ये seven thousand seven hundred seven हो जाएगा, ओके। तो हम लोग ने यहाँ पे क्या नोट कर लिया, seven lakh seven thousand seven hundred seven. अब यहाँ पे देखिए क्या है, ये सिक्स लाख होगा और ये सिक्स जीरो मतलब sixty thousand six hundred and sixty. तो हम लोगों ने नोट किया six lakh sixty thousand six hundred and sixty. और एक और लास्ट है, इसको भी लोग नोट कर लेते हैं, आइए, और इसके बाद ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या नोट करेंगे, ये देखिए फोर्टी थाउजेंड जीरो जीरो को तो नोट करना नहीं है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा फोर्टी थाउजेंड फोर हो जाएगा। ये हमने क्या नोट कर लिया फोर्टी थाउजेंड फोर, ओके। तो ये हमारा कंप्लीट हो जाता है, यहाँ पे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है worksheet 5 के सारे questions को। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.